नमस्कार दोस्तों, मैं विघ्नेश, आप सभी को Tech Bighnesh में स्वागत है और आपके लिए लेकर आया हूं बहुत कमाल की Tech news. चलिए देखते हैं।
इस Pubg Lovers के लिए बहुत ही बड़ा खुशखबरी है क्योंकि Pubg Mobile India में बैन नहीं हो रहा है। गाइस आप लोग बिल्कुल सही सुन रहे हो। अब मुझे पता है इस वाली बात को सुन के आप लोग बिल्कुल शौक हो गए होंगे, बोल रहे बोल रहे होंगे यार सुनील भाई तो ये क्या बोल रहा है, इतना चार पांच घंटे से एक ही बात चल रही है यार कि Pubg Mobile India में बैन हो चुका है, इंडिया में बैन हो चुका है और Pubg Mobile के साथ में बहुत सारी एप्लीकेशन भी बैन हुई है, फिर तुम बोल रहा है कि Pubg Mobile India में बैन नहीं हो रहा है, ये क्या बात हो गई। सो गाइस आप लोगों के लिए बहुत ही बड़ा जो है सरप्राइज है, बहुत ही बड़ी एक खुशखबरी है कि Pubg Mobile जो है इंडिया में बैन नहीं हो रहा है। अब क्यों नहीं हो रहा है और क्यों नहीं होगा उसी के बारे में आज की इस वाली वीडियो के अंदर बताऊंगा, तो ध्यान से देखना। सो गाइस देखो, हम लोग जो है पबजी के क्रिएटर्स है। पबजी के क्रिएटर्स का मतलब यह है कि गाइस जो भी हम पबजी का कंटेंट डालते हैं, हम लोग गेम प्लेस डालते हैं, हम बहुत सारी जो है टिप्स एंड ट्रिक्स की वीडियोस डालते हैं, बहुत कुछ अपने चैनल पे अपलोड करते हैं। और जो भी गाइस पबजी का जो कंटेंट डालने वाले जो यूट्यूबर्स है ना, उनके कॉन्टेक्ट में पबजी वाले रहते हैं, मतलब हमारे कॉन्टेक्ट में जो है पबजी वाले रहते हैं, वो हमें गिफ्ट सेंड करते हैं, हमें यूसी वगैरह सेंड करते हैं इस तरीके से। सो गाइस मेरे को जो है कुछ ही देर पहले जो है एक पबजी वाले की तरफ से जो है एक मैसेज आता है जो कि आप लोग अपनी स्क्रीन पर देख सकते हो। इसमें गाइस साफ साफ लिखा है कि सेवन डेज के अंदर जो है पबजी बैन तो हो जाएगा, इंडिया के अंदर पबजी बैन होगा, लेकिन सेवन डेज के अंदर ऑटोमेटिकली गाइस जो है पबजी वापस आ जाएगा, क्योंकि पबजी जो है टेंसेंट से जो भी संबंध है वो टेंसेंट से तोड़ देगा। अभी टेंसेंट क्या चीज है तो देखो गाइस Pubg Mobile Ban क्यों हुआ है, क्योंकि देखो Pubg Mobile जो है ना चाइनीज कंपनी नहीं है, एक टेंसेंट कंपनी है जो कि Pubg Mobile के अंदर ज्वाइन है, जिस, जो, जिसका दस परसेंट जो है शेयर है Pubg Mobile के अंदर, इसीलिए पबजी बैन हुआ है। तो पबजी गाइस अभी क्या करेगा, उस टेंसेंट कंपनी को जो है अपनी कंपनी से निकाल देगा, बाहर फेंक देगा चाइनीज कंपनी को, एंड प्रॉपर जो है चाइना से बाहर हो जाएगा Pubg Mobile, एंड उसके बाद जो है Pubg Mobile आ जाएगा वापस। गाइस आप लोग इस वाली जो है फोटो के अंदर साफ साफ देख सकते हो और यहाँ पे मेरी कन्वर्सेशन भी देख सकते हो, सब कुछ आप लोगों को दिख रही होगी। सो गाइस अभी आप लोगों के लिए बहुत बड़ी खुशखबरी, बस आपको सात से आठ दिन वेट करना है और सात से आठ दिन बस भाई थोड़ा बहुत इधर उधर घूम लो, थोड़े बहुत मजे कर लो, उसके बाद तुम्हारा Pubg Mobile वापस आ जाएगा, कुछ भी नहीं होगा Pubg Mobile को, बिल्कुल Pubg Mobile तुम्हारा सेफ है।
बस दोस्तों, उम्मीद करता हूँ ये वीडियो पसंद आएगा। पसंद आया तो प्लीज़ लाइक शेयर कमेंट कर दीजिए, इसके साथ साथ सब्सक्राइब भी कर दीजिए। धन्यवाद।